बिग बॉस के घर के अंदर दोस्तों आपको बता दें कि एमसी स्टेन ने अर्चना के तरह कर दी है हरकत। बता दें आपको कि जैसे अर्चना ने एक बार किया था, अर्चना ने शिव पर हाथ उठा लिया था। अब यहाँ पर दूसरा नंबर एमसी स्टेन का है। खबर ये आ रही है कि एमसी स्टेन ने घर के अंदर सबसे पहले लड़ाई शुरू की। लड़ाई मतलब अब्यूज़ करना शुरू किया, यानी गाली गलौज करना शुरू किया और उसके बाद shalinbhanot जो है वो गुस्सा होते नजर आए। दोस्तों बिग बॉस के घर में जब ये टास्क हो रहा था, आज का जो फुल एपिसोड दिखाया गया उसमें एक जो टास्क हो रहा था, जिस टास्क में घर के राजा के जो फेवरेट्स होते हैं उन्हें मारना है, उन फेवरेट्स वाला टास्क हो रहा था। तो shalinbhanot और shalinbhanot को लेकर शिव और एमसी और साजिद में बातें होती नजर आती हैं। तो वहां पर ये shalinbhanot के लिए कहते हैं कि वो ओवर हो जाता है और हमें उसका ट्रस्ट नहीं है और बहुत लड़ाई करता है। तो एमसी वही कह देता है कि मतलब ब्रो मौका आने दो, मैं इसको बताऊंगा। और जब टिमजी यानी टीना को जब पैर में चोट लगती है, क्योंकि टिमजी ने अब एमसी स्टेन से भी दोस्ती कर ली है, तो यहाँ पर एमसी स्टेन जो है जैसे ही देखता है कि उसको पैर में चोट लग गई है, हालांकि वो गलत नहीं कहता है कि शालीन जिस तरह से उसका पैर ऐसे टर्न और फोल्ड कर रहे हैं तो वो गलत नहीं कहता है। वो कहता है कि मेडिकल ले लेते हैं हम लोग, मेडिकल की फर्स्ट एड ले लेते हैं यहाँ से। सो shalinbhanot जो है डिनाई करता है वहाँ पे, मैं कुछ नहीं कर रहा हूँ ब्रो, कुछ नहीं कर रहा हूँ ब्रो। इतने में ही वो जानबूझ के या जो भी है तो फाइटिंग करने के लिए अब्यूजिंग करता है फर्स्ट में shalinbhanot को, ठीक है। आ, उसके बाद दोस्तों घर के अंदर इस तरह की लैंग्वेज जो है वो कोई भी टॉलरेट नहीं करेगा, ये बात फैक्ट है, कोई भी बंदा, क्योंकि उसकी हैबिट ही है हमेशा मतलब लैंग्वेज बोलता है तो उसको लैंग्वेज में गाली बोलने की हैबिट है एक्चुअली। सो हमारे जो सोर्सेज हैं उसके द्वारा ये पता चला है कि he has the habit of using abusing language regularly, ठीक है, time, no one can tolerate this every time. So यहाँ पर uh, यही बस कहा जा रहा है कि एमसी स्टेन अपनी पहले हेल्थ देखें, अपनी पहले uh, अपने आप को देखें और shalinbhanot को देखें। अगर एक लपाटा पड़ता ना बंदे को तो दस दिन तक होश नहीं आता। शालीन का एक झापड़ पड़ता अगर से <laughs> तो क्या कहेंगे आप। यहाँ पर अब जो salman khan है वो काफ़ी बुरी तरह से गुस्सा होते नजर आए हैं और salman khan ने साफ कहा है कि घर के अंदर ये हरकतें बर्दाश्त नहीं की जाएंगी। अब देखने वाली ये बात ये है कि क्या वाकई में घर के अंदर से एमसी स्टेन को बाहर निकाला जाता है कि शालीन निकलते हैं, कौन घर से बाहर किया जाएगा, किसको घर से बाहर चले जाना चाहिए, आपको क्या लगता है? वहीं हम बात करें अगर तो shalinbhanot की और जब एमसी की लड़ाई हो रही थी तो उस दौरान shalinbhanot को रोकने के लिए सिर्फ और सिर्फ एक ही व्यक्ति या लड़की सामने आती है, वो सुंबुल तौकीर खान है, क्योंकि टीना के तो पैर में लग चुकी है। तो shalinbhanot और एमसी की इस लड़ाई के बीच में सुंबुल तौकीर खान जो है वो shalinbhanot के गले लगती हैं, उन्हें चुप कराने की कोशिश करती हैं। बंदी बहुत, मैं ये ऑब्जर्व करती हूँ कि shalinbhanot से गले लगने के लिए जो सुंबुल तौकीर खान है वो अलग तरीके से यहाँ पर करती है, मतलब उसको पैम्पर करने की, गले लगने की, उसे रोकने की, थोड़ा चिल्लाकर भी दिखाती है उसे, नहीं आप तुम नहीं जाओगे, आप तुम नहीं जाओगे। सो, कहीं ना कहीं बंदी सीधा उस पर झपट ही पड़ती है। shalinbhanot के ऊपर सुंबुल तौकीर खान का इस तरह से झपटने का जो मुद्दा है वो भी एक अलग है, वो समझ से परे है। तो क्या कहेंगे इस पर आप, इन दोनों चीज़ों पर आप क्या कहेंगे कि कि सुंबुल तौकीर खान सीधा शालीन पर मौका ही ढूंढती रहती है झपटने का, और कहीं ना कहीं यही चीज़ जो है वो सुंबुल तौकीर खान के बीच और टीना के बीच और शालीन के बीच एक बार फिर झगड़ा करवाएगी। तो क्या कहेंगे आप, अपनी राय ज़रूर दें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।